बिहार में दो जनवरी से हलके बारिश के संभावना न्यू इयर से गिरेगत आपमान बढ़े की कनकनी आज भी राजधारी पटना समेथ राज़भर में मौसम साफ रहेगा सुबा में हलके कुहासे के बाद दिन में सोमार की तरे धोग निकल रही है लेकिन 29 दिसंबर से उत्तरपश्यों भारत में पक्षमी बिख्षोब मौसम को प्रभावित करेगा साथ इसके निशले वायूमंडल में पूरवी हमाओ के संपर के प्रभाव से विहार के अधिकान शुभागों में दो जनवरी से हलकी से मध्यम दर्जी की बारिश होनी के समाओना है उसमें पहले मौसम विभाग ने एक ले दो दिन तक राच के अधिकान शुभागों में हलके से मध्यम कोहां से चाने का पूरानुमान लगाया है इसमीश पिसले 24 खंटे के दुरान सरवाधी का अधिक्तम तापमान 30.8 डिग्री सेल्सेस दर्भंगा और सबसे कम ने उन्तम तापमान 10.5 डिग्री सेल्सेस गया और सब और में दर्श किया गया सुमान की सुभाः पटना और पूरिया जिले में एकडो स्तानों पर हलके से मध्यम का य उन्तम तापमान 17.4 डिग्री सेल्सेस और सबकि राजी कह फिल्के 47.5 ог्त ने उन्तम तापमान 13.2 डिग्री सेल्सेस दर्श किया गया सुबा में हलकी फुल की ठन के बीच राजधानी पट्रा के बुद्ध मूती बाइपास कोलंबर, कंकर बाग, कोलनी मोट समेत कई, चोग चोराहों पर लोग आख सेकती और सुबा शरीर में गर्बाहट लानी के लिटोर लगाते नजर आए बता दे चले बिहार में दो जनवरी से हलकी बारिश के संभावना है, न्यू इयर से गिरेगा तापमान, आज भी राजधानी पटना समेथ, राजपर में मौसम साफ रहेगा, सुबा में हलके कुहासे के बाद, दिन में मुसोम और कितरे धूप निकली रहेगी, लेकिन उन्त साथी दिसंबर से उतरपश्चिम भारत में पश्मी बिख्शो मौसम को प्रभावित करेगा, साथी इसके निसले वाईवंडल में पूर्वी हमाओ के संभाव से अधिक बिहार के रिक्दम भागों में दो जनवरी से हलकी से मध्यम दर्जे की बारिश होने के संभावना है दिख्शांस एडू टेक लाया है दिख्शांस डिजिटल क्लास का उपयोग कर शात्र बना सकते हैं पढ़ाई को बेहद आसान और मज़ेदार दिख्शांस डिजिटल क्लास को स्कूल में बैट कर देखना है तो पेंडराइब और स्मार्ट टीवी बनेगा सही माध्यम नरसरी से लेकर पांचवी तक के लिए 18,000 नरसरी से लेकर आठवी तक के लिए 24,000 नरसरी से लेकर दसवी तक के लिए 30,000 अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दिख्शांस डिजिटल क्लास के यूटूब चैनल को विजिट कर सकते हैं हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद